Hello everyone, welcome back to my channel. हमारी ये वीडियो UP B.ED COUNSELLING से रिलेटेड है। आज की वीडियो में मैं आपको फर्स्ट राउंड, सेकंड राउंड यानी कि POOL COUNSELLING और DIRECT ADMISSION से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करूंगी और मैं आपको पाँच हज़ार रिफंड के बारे में भी इस वीडियो में बताऊंगी। तो आप प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखना, स्किप मत करना। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, आप सभी की तीन फेजेस की काउंसलिंग कंप्लीट हो चुकी है, जिनमें से दो फेज़ के रिज़ल्ट भी डिक्लेयर कर दिए गए हैं। दो फेजेस में सभी को कॉलेज अलॉट हो गए हैं और अगर अभी तक आपने अपना फ़ी सबमिशन नहीं किया है तो आप अपनी फ़ी पाँच दिसंबर तक पे कर दें। पाँच दिसंबर में भी आप छः बजे तक अपनी फ़ी पे कर सकते हैं, शाम के छः बजे तक। तो जिन्होंने भी नहीं पे, पे की है तो आप पे कर दीजिए, अदरवाइज़ आपका एडमिशन रिजेक्ट कर दिया जाएगा। अब हम बात कर लेते हैं फ़ेज़ थ्री की। तो देखिए, फ़ेज़ थ्री में आप सभी का सवाल है कि हमारा allotment result कितने बजे तक आएगा। तो देखिए, आज चार तारीख को आपको कॉलेज अलॉट होने थे। अगर हम पिछले दो फेजेस की बात करें तो दोनों के ही रिज़ल्ट रात को बारह बजे अपडेट किए गए थे। हो सकता है कि आठ से लेके नौ बजे तक अपडेट कर दिया जाए उसमें allotment result का ऑप्शन। तो अब आप यहाँ पर ध्यान से सुनिए, जब आपके आप काउंसलिंग में लॉगिन करेंगे तो आपका allotment result वहाँ पर लिखा हुआ ऑप्शन आठ नौ बजे तक भी अपडेट किया जा सकता है, लेकिन जब आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो हो सकता है वहाँ पर ज़ीरो एंट्री लिखा हुआ आए। ज़ीरो एंट्री लिखा हुआ देख के आप सभी को घबराना नहीं है। इसका मतलब ये नहीं है कि आपको कोई कॉलेज अलॉट नहीं हुआ है, इसका मतलब ये है कि अभी कॉलेज जो आपको अलॉट हुआ है उसको अपडेट नहीं किया गया है और वो बारह बजे के बाद अपडेट हो जाएगा और आप देख पाएंगे कि आपको आप कौन सा कॉलेज अलॉट हुआ है। इससे रिलेटेड आप पहले की वीडियोस भी देख सकते हैं। अब आगे देखिए, अगर किसी के में ये नोटिस लिखा हुआ आता है कि not allotted, try in the next round, तो ऐसे कैंडिडेट्स का कंफर्म होगा कि आपको कोई कॉलेज अलॉट नहीं हुआ है। लेकिन जिनके में ज़ीरो एंट्री लिखी हुई आई है उनका कंफर्म ये रहेगा कि उनको कोई ना कोई कॉलेज अलॉट हुआ है। तो यहाँ पर आपको सब समझ आ गया होगा। आगे देखते हैं। अब हम बात कर लेते हैं सीट कंफर्मेशन की। थर्ड फेज़ में जब आपको आज आपका allotment result आ जाएगा, फाइव सिक्स सेवन, इन तीन दिनों के अंदर आपको सीट कंफर्मेशन फ़ी पेमेंट करना होगा, अपने कॉलेज की फ़ी सबमिट करनी होगी और जिस दिन भी आप अपनी फ़ी पे करेंगे उसके बाद तीन दिन के अंदर आपको कॉलेज में जाकर रिपोर्ट करना होगा, अपना allotment letter लेकर जाना होगा, confirmation letter plus fee receipt जो कि आपके कंफर्मेशन लेटर में ही रहेगी, उसकी फ़ोटो कॉपीज़ भी आप अपने पास रख लेना। और जिनको भी जो भी कॉलेज अलॉट हुआ होगा, आपके allotment result में आपका कॉलेज का नंबर दिया होगा, वहाँ पर कॉल करके पूछ सकते हैं कि अभी आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लेकर आना है।
ऐसे ही जिनको सिक्स को जो फ़ी पे करेंगे उनको सेवन, एट, नाइन इन तीन दिनों में कॉलेज में जाकर रिपोर्ट करना है और जिनको सेवन को फ़ी पे करेंगे वो एट, नाइन, टेन इन तीन दिनों में जाकर कॉलेज में रिपोर्ट करेंगे। तो देखिए अभी सिर्फ दो फेजेज़ की फ़ी सबमिशन की डेट बढ़ाई गई है, थर्ड फेज़ के लिए अभी कोई नोटिस नहीं है। तो आप कोशिश करना कि अब पाँच, छः, सात इन तीन दिनों के अंदर ही अपनी फ़ी सबमिट कर दें। अब हम बात कर लेते हैं फोर्थ फेज़ की। देखिए आज के दिन ही चार तारीख को ही फोर्थ फेज़ के रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो गए हैं। फोर्थ फेज़ में कौन-कौन स्टूडेंट्स काउंसलिंग कर सकते हैं? देखिए जिनकी दो लाख चालीस हज़ार एक रैंक से लेके टिल एंड, मतलब लास्ट तक आपकी जितनी भी रैंक है, चाहे आपकी रैंक लाखों में है, तब भी आप फोर्थ फेज़ में काउंसलिंग कर सकते हैं। अगर आपको ये लग रहा है कि इसमें सीट नहीं मिलेगी तो देखिए सीट काफ़ी अवेलेबल है, बाकी कौन से कॉलेज में आपको चाहिए उनकी सीट्स पर डिपेंड करता है। तो आप इसको काउंसलिंग को बहुत अच्छे से आप चॉइस फिलिंग करिएगा। आप सीट अवेलेबिलिटी भी चेक कर सकते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पर। तो देखिए यहाँ पर और कौन काउंसलिंग कर सकता है, प्लस लेफ्ट ओवर। जिनको प्लस लेफ्ट ओवर का मतलब जिनको फर्स्ट में जिन्होंने कोई रजिस्ट्रेशन या काउंसलिंग नहीं की, सेकंड में भी नहीं की और थर्ड में भी नहीं की, ऐसे कैंडिडेट्स फोर्थ फेज़ में काउंसलिंग कर सकते हैं। लेकिन वो कैंडिडेट्स नहीं कर सकते हैं जिनको इन फेजेज़ में, बाकी तीन फेजेज़ में कोई कॉलेज अलॉट नहीं हुआ, वैसे स्टूडेंट्स सिर्फ POOL COUNSELLING कर सकते हैं। प्लस लेफ्ट ओवर में सिर्फ वही कैंडिडेट काउंसलिंग करेंगे जिनकी काउंसलिंग रह गई है, फर्स्ट सेकंड थर्ड में वो किसी कारण से नहीं कर पाए रजिस्ट्रेशन भी। ओके, तो अब हम यहाँ पे देख लेते हैं। तो फोर्थ फेज़ में आपको आज सिर्फ आपका रजिस्ट्रेशन होगा, फाइव सिक्स सेवन इन तीन दिनों में आप रजिस्ट्रेशन और चॉइस फिलिंग दोनों कर सकते हैं। एट को आप सिर्फ चॉइस फिलिंग कर सकते हैं और नाइन को आपको फोर्थ फेजेस वालों को कॉलेज अलॉट हो जाएगा। कॉलेज अलॉट होने के बाद आपको टेन, इलेवन, ट्वेल्व इन तीन दिनों में सीट कंफर्मेशन फ़ी पेमेंट करना है फोर्थ फेज़ का, और जिस दिन आप फ़ी पे करेंगे उनके ही तीन दिन के बाद तक आपको जाकर कॉलेज में रिपोर्ट करना है, अपना allotment letter लेकर जाना है। ओके, आगे देखिए, अब जैसे ही आपकी ये चार फेजेस की काउंसलिंग कंप्लीट हो जाएगी, फिर आपका टर्न आएगा POOL COUNSELLING का। POOL COUNSELLING को आप सभी बहुत ही ध्यान से समझिए। देखिए POOL COUNSELLING में ये कब से स्टार्ट होगी, तो आपकी POOL COUNSELLING स्टार्ट होगी देखिए यहाँ पर दिया हुआ है सिक्सटीन से। अब सबसे पहले तो आप ये समझिए POOL COUNSELLING में कौन-कौन पार्ट ले सकते हैं। POOL COUNSELLING में सभी कैंडिडेट पार्ट ले सकते हैं जिन्होंने फर्स्ट में काउंसलिंग नहीं की है, सेकंड में काउंसलिंग नहीं की है, थर्ड में भी नहीं की और फोर्थ में भी नहीं की। तो ये सारे कैंडिडेट्स पार्ट ले सकते हैं POOL COUNSELLING में। दूसरी कैटेगरी क्या होगी, जिनको इन सारे फेजेस में कोई भी कॉलेज अलॉट नहीं हुआ है वो भी POOL COUNSELLING कर सकते हैं। जिनको नॉट अलॉटेड लिखा हुआ आया है वो सभी POOL COUNSELLING कर सकते हैं। तो ये आपको समझ में आ गया कि POOL COUNSELLING कौन-कौन कर सकते हैं। तो कहने का मतलब ये है कि सारे ही कैंडिडेट्स POOL COUNSELLING कर सकते हैं अगर उनको कॉलेज अलॉट भी हो गया है और उन चारों फेजेस में। तो आपकी तीसरी कैटेगरी है, अगर आपको कॉलेज अलॉट हो गया है, आपको वो कॉलेज पसंद नहीं है, तो भी आप आके POOL COUNSELLING में दूसरा कॉलेज ले सकते हैं। लेकिन अब आप यहाँ पर पाँच हज़ार के बारे में ध्यान से समझिए। बार-बार आप मुझसे पूछते हैं कि पाँच हज़ार रिफ़ंड कब होंगे, तो देखिए इस सवाल को आप अच्छे से समझ लीजिए। पाँच हज़ार अगर आपको इन चार फेजेज़ में कॉलेज अलॉट हो गया है और आपको वो कॉलेज पसंद नहीं है, आप उसमें एडमिशन नहीं लेना चाहते, तो आप POOL COUNSELLING तो कर सकते हैं उस कंडीशन में, लेकिन आपके पाँच हज़ार रिफ़ंड नहीं होंगे। अब चाहे आप एडमिशन लेते हैं उस कॉलेज में आपको नहीं जो मिला है या फिर ना लें, पाँच हज़ार आपके किसी भी केस में रिफ़ंड नहीं होने वाले। पाँच हज़ार रिफ़ंड किन के होंगे? जिनको कोई कॉलेज अलॉट नहीं हुआ है या फिर जिनकी चॉइस फिलिंग ही नहीं हो पाई थी। तो जिनकी चॉइस फिलिंग नहीं हो पाई है उनको POOL COUNSELLING में मौका मिलेगा। तो POOL COUNSELLING के बारे में सबसे इम्पोर्टेंट बात आप ये ध्यान से समझिए कि POOL COUNSELLING अगर आप करने जाएंगे, अगर आपने मन बना रखा है कि आपको पूल POOL COUNSELLING ही करनी है, सबसे पहले तो मैं आपको यही कहना चाहूँगी कि आप अपने फेज़ में काउंसलिंग करने की कोशिश करें, क्योंकि अगर आप फेज़ के थ्रू जाएंगे तो कॉलेज आपकी पसंद के कॉलेज मिलने के चांसेस भी ज़्यादा रहेंगे और आपको एक, एक साथ सारी फ़ी पे नहीं करनी पड़ेगी। अब यहाँ पर क्या करना है आपको, POOL COUNSELLING आपकी सोलह तारीख से शुरू हो रही है। सोलह तारीख को आपको देखिए यहाँ पर तीन दिन मिलेंगे, सोलह, सत्रह, अट्ठारह। इन तीन दिनों के अंदर देखिए आपको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन और चॉइस फिलिंग सब एक साथ होता है POOL COUNSELLING में। यहाँ पर क्या होता है, आपकी कॉलेज की फ़ीस है five one two five zero, okay. ये सारी फ़ीस आपको एक साथ पे करनी है, एक साथ पे करनी है। कॉलेज बहुत ही ध्यान से चूज़ करने हैं, पता करके ही चूज़ करने हैं आपको कि कौन से कॉलेज में सीट्स बची हुई हैं। और अगर आप ये फ़ी पे कर देते हैं, ओके, अगर आपको कोई कॉलेज अलॉट हो जाता है, मान लीजिए आपने POOL COUNSELLING की और आपको कॉलेज अलॉट हो गया, तो क्या होगा आपका, Allotment लेटर आपका आएगा और उस अलॉटमेंट लेटर को लेकर आपको फिर डायरेक्ट बस कॉलेज में ही जाना है, क्योंकि फ़ी तो आप ऑलरेडी पे कर चुके हैं। अब दूसरी बात यह है कि अगर किसी कैंडिडेट को कॉलेज मिल गया, अब उसे वो कॉलेज पसंद नहीं है, तो आप क्या उसमें आपको एडमिशन हंड्रेड परसेंट लेना ही पड़ेगा, अदरवाइज़ आपके ये सारे रुपीज़ आपको रिफ़ंड नहीं होंगे। अगर आपने, आपको जो कॉलेज आपने फिल किया था वो आपको कॉलेज नहीं मिला है तो फिर POOL COUNSELLING में आपकी ये सारी मनी रिफ़ंड हो जाएगी। तो आपको बात समझ में आ गई है। नाइनटीन्थ को आप सिर्फ चॉइस फिलिंग कर पाएंगे, ट्वेंटी को POOL COUNSELLING का जो allotment result है वो डिक्लेयर कर दिया जाएगा। उसके बाद twenty one, twenty two, twenty three में डायरेक्ट आपका कंफर्मेशन लेटर आएगा यहाँ पर, क्योंकि फ़ी पहले ही पे हो चुकी है। और ये लेटर लेकर आपको इन तीन दिनों के अंदर ही कॉलेज में जाकर रिपोर्ट करना होगा। तो POOL COUNSELLING से रिलेटेड आपको सभी चीज़ें समझ में आ गई है, नहीं आई है तो आप अभी भी मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, वैसे मैंने इसमें सब कुछ बता दिया है। अब हम बात करते हैं DIRECT ADMISSION की। अब DIRECT ADMISSION कौन ले सकता है, सबसे पहले तो आप इन चीज़ों को समझिए। DIRECT ADMISSION वो कैंडिडेट्स ले सकते हैं जिन्होंने फर्स्ट राउंड में काउंसलिंग नहीं की है, यानी कि किसी भी फेज़ में काउंसलिंग नहीं की है, जिन्होंने POOL COUNSELLING भी नहीं की है, ऐसे कैंडिडेट्स DIRECT ADMISSION ले सकते हैं। तो DIRECT ADMISSION भी सभी कैंडिडेट्स ले सकते हैं। अगर उनको कॉलेज अलॉट हो गए हैं, उनको कॉलेज पसंद नहीं आ रहे हैं, तो वहाँ पर वो अपने कॉलेज को छोड़ के आकर DIRECT ADMISSION ले सकते हैं। कंडीशन वही रहेगी कि आपको पाँच हज़ार आपके रिफ़ंड नहीं होंगे। जिनको कोई कॉलेज ही अलॉट नहीं हुआ है वो भी आकर DIRECT ADMISSION ले सकते हैं। तो DIRECT ADMISSION भी कोई भी ले सकता है, लेकिन DIRECT ADMISSION में आपको ये ध्यान रखना है कि डायरेक्ट एडमिशन्स तक कॉलेज में सीट्स कम बचती हैं। अगर आपने पहले ही कहीं बात कर रखी हो तो आप उस कॉलेज में एडमिशन लेने की कोशिश कर सकते हैं। बाकी आप POOL COUNSELLING में भी कोशिश करें। DIRECT ADMISSION अगर आपको फ़ायदेमंद दिख रहा है, आपकी जानकारी है कोई, तो आप वहाँ पर एडमिशन ले सकते हैं। बाकी स्कॉलरशिप वगैरह से रिलेटेड कोई भी दिक्कत DIRECT ADMISSION तक भी नहीं आएगी। अब हम DIRECT ADMISSION का की बात कर लेते हैं कि कब से शुरू होगा ये। तो देखिए ये तीन दिन दिए हुए हैं आपके, twenty four, twenty five, twenty six. इनमें आपको डायरेक्ट कॉलेज में जाकर एडमिशन लेना है, अपनी फ़ीस लेकर जानी है आपको। वहाँ पर भी देखिए आप ये मत सोचिएगा कि आपको काउंसलिंग की फ़ीस नहीं देनी है, वहाँ पर भी पूरा process सेम रहेगा, क्योंकि देखिए काउंसलिंग की फ़ीस तो सिर्फ साढ़े सात सौ रुपये है, जो पाँच हज़ार है वो तो आपकी कॉलेज की ही फ़ीस है, तो ये आपको यहाँ पर देनी ही होगी।
और साढ़े सात सौ रुपये वो आपको कॉलेज में भी आप डायरेक्ट भी एडमिशन ले रहे हैं जाके, तो वो काउंसलिंग प्रोसेस के थ्रू ही आपको एडमिशन देंगे। सब कुछ आपका ऑनलाइन वेरीफाई वेरीफाई किया जाएगा, आपके जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं, उसके बाद आपको DIRECT ADMISSION प्रोवाइड कर दिया जाएगा। अब देखिए, अब जिनके भी पाँच हज़ार रिफ़ंड नहीं होंगे अगर वो एडमिशन नहीं ले रहे हैं उस कॉलेज में, तो आप ये मत सोचना कि आप अगर डायरेक्ट एडमिशन और POOL COUNSELLING ले करते हैं तो ये पैसे वहाँ एडजस्ट हो जाएंगे, ऐसा नहीं होगा। आपको ये पाँच हज़ार रुपये POOL COUNSELLING में भी और DIRECT ADMISSION में भी अलग से देने होंगे। I hope कि आप सभी को बातें समझ में आ गई होंगी, आप सभी के डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। अगर इससे रिलेटेड अभी भी आपको कोई डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछें, पर प्लीज़ उससे पहले आप वीडियो को ध्यान से देखिए, सारी चीज़ें बताई गई हैं, कहीं भी आपको कोई डाउट नहीं होगा। अगर वीडियो पसंद आई है तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.